आपकी ये गल्ती, करोणों का नुखसान आपको करा सकती है, शायद आपको पता नहीं होगा, चाबी से आपका भविशे खुला होता है, क्योंकि जो चाबी होती है, हर ताले को खोलने में सक्षम होती है, जो उसके लिए बना है, लेकिन ताला चाबी का जो कंबिनेशन होता ह वो आपको पता होना चाहिए, तालत चावी का कॉंबिनेशन आपको पता नहीं होता, इसलिए बरबादी आती है, इसलिए आपके केतू रुष्ठ हो जाते हैं और आपके भर्ग्योते में उन्नती में तरह तरह की मुसीबतें और रुकावटें आती हैं, आज हम इसी पर आप आपको जानकरी देरेंगे, आपका जो नसीब आपको बंधा हुआ लगता है, तो नसीब ऐसे बंधा हुआ नहीं होता, आप एक खुद की आदत होती है, आप खुद ऐसी गलतिया करते हैं, और नसीब बंधे होए होने का रोना रोते रहते हैं जमाने में, ऐसा नहीं होता म मित्रों मेरी बात को समझना और मनन करना इस बात पर कि क्या आप ये गलतियां करते हैं तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं मैं हूँ आपकी एस्टर लोजा डॉक्टर रूमा शरी मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है आज भी पूरे मन से आपका स्वागत करती हूँ कैसे हैं मित्रों अपने हालचार बताते रहा करिये अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर मेरे जो भी विवर्स हैं सब्सक्राइबर हैं सदा पनपते रहें तरक्की करते रहें यहीं मेरी ब्लैसिंग उनके लिए होती है तो आईए आज का वीडियो अंत्र मंत्र यंत्र की और जीवन दर्शन की और धरम करम की और विरत अपवास की बहुत अनेक तरह की जानकरी में आपको देती हूँ जो आपके जीवन में आपको सुखद बदलाव लाने में समर्थ होते हैं यह मैं नहीं कहती मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर के कम मुगे बताते हैं और तब मैं जान पाती हूँ कि मेरी वज़ेसे कितने युरों की जिन्गी बदल गई है और दुखत-जिंगीस प्रिवडित हो गई है ऐसा महसुस होता है कि मैं खुशी अनुभव करती हूँ आज मैं आपको जानकरी दे रही हूँ ताला चाबी के बारे में मित्रो कभी भी ताला अलग और चाबी अलग नहीं रखनी चाहिए ये बद शकुनी होता है तो आपको चाहिए कि ताले में चाबी जो उसकी चाबी है उसको साथ में ही लगा के रखें और एक दरवाजे पे कुंडा होता है न उस पर टांग के रखें ये व्यवस्थित रहेगा तो आपकी जिन्दगे भी व्यवस्थित रहेगी हमारे घर की जो चीजें होती हैं हमको व्यवस्थित रखने में अनुशासित रखने में बहुत बड़ा रूल अदा करती है लेकिन हम इन चीजों के महत्व को नहीं समझते हैं ये अनुशासन का पार्ट अगर हम नियमित रूप से फॉलो करें तो हमारी जिन्गे में कोई कश्ट नहीं आए तो ताला चाबी आप एक साथ रखें लेकिन उससे भी महत्वपून बात है कि अपने घर की सबी चाबियों को टटो लिए और उन तालों को भी टटो लिए जो एक दूसरे के लिए बने हैं अर्थात जो जिसकी चाबी नहीं है उस ताले को फैंग दीजिए और जिस चाबी का ताला नहीं है उसको फैंग दीजिए मतलब पेयर में होनी चाहिए सारे चीज़ें सैट होना चाहिए जिसका सैट नहीं है उसको कहीं भी फैंग दीजिए दस्ट बिन में फैंग दीजिए कहीं भी फेंक दीजिए. लेकिन आपके घर में नहीं होने चाहिए. बंदगडियां जैसे मनाँसियत को बडावा देती हैं. फटे टूटे कैलेंडर नहीं होने चाहिए आपके घर में. कैलेंडर नव वर्ष का होना चाहिए. ये मनुसियत का दियो तक होता है और feng shui इसके सला आपको नहीं देता है पुराने अकबार magazine का collection भी आपकी घर में नहीं होना चाहिए अगर आपको collection करने का shock है professionally इसको आप use करते हैं तो अलग बात है अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी बर्कत बनी रहे आपके उन्नती हो आपकी progress हो तो पुराने चीज़ों को अपने घर में सहेच कर रखना बंद कर दीजीए आपके घर में उनके गोले भी नहीं होने चाहिए जो काम में नहीं आ रहे हैं ऐसे गोले उनके जो बुनाई की काम में नहीं आ रहे हैं वर्तमान में उनको भी अपने घर में नहीं रखना चाहिए ऐसे लोगों की किसमत उलज के रह जाती है उनकी गोलों की तरह बंध के रह जाती है यह चीजें ऐसी होती हैं कि आपको लगता है आपकी किसमत किसी ने बान दिये लेकिन आप महसूस करेंगे और सर्च करेंगे तो आपकी घर में ही negative समान मौझ्त होता है और उसको negative नहीं मानते हैं आप positive मानते हैं यह आपकी सबसे बड़ी भूल होती है लाल किताब भी ऐसे कहती है कि उनके घुले अपने घर में ना रखें चड़ती बेल अपने ऐसे रोग को नहीं लगाने चाहिए जिनका मंगल दूशित होता है उनको ठोस चांदे की गोली अपने पास में हमेशा रखनी चाहिए ये सला भी हमें लाल किताब देती है तो हमारी जो प्राचेन ग्रंथ हैं जोतिश संबंदी और तंत्र मंत्र संबंदी ये भरे पड़े हैं ग्यान दर्शन से और हमको ग्यान देते हैं ताले चावी के का ममलबी ऐसा है चाबी के बारे में कहा गया है कि चाबी का छला औरत की कमर में लगा हो तो वो उसकी शुबा बढ़ती है और उसकी सुन्दरता में व्रत्धी होती है आप चांदी का छला लगाते हैं तो आपको बहुत फायदा मिलता है जिसको सट का भी बोलते हैं कमर बंद भी बोलते हैं और आपके क्या बोलते हैं आप मुझे कमेंट में आके आवश्य बताना तो कुल मिलाके जो चाबी का छला होता है उसका कोई की रिंग होना चाहिए वो चांदी का भी हो सकता है, सोने का भी हो सकता है, Imitation वाले ज्वैलरी भी हो सकती है, लिकिन आपको रखना जरूर है, चाबी, ऐसी ही नहीं रखने चाहिए, किसी भी कीचें में रखिए, तो आपको बहुत फायदा मिलेगा, भगवानों के कीचिन आपको बहुत फायदा करते हैं और आपके इंदर स्पिरिचुल एनरजी को भर के लाते हैं कभी भी नेगेटिव एनरजी या राक्षस के जो राक्षस या भयानक मुखोटों वाले की नई लाएं अपने जीवन में इससे आपको नुकसान हो सकता है कुल मिलाके की रखने का एक स्टैंड नियत समय पे रखें और इस्थान उसका एक ही हो तो आपकी अंदर अनुशासन की भावना आएगी और अनुशासन हींता आपके जीवन से समाप्त होगी क्योंकि डिसिप्लेन में रहने वाला मनुशे ही तरक्की करता है टाइम का उसको समय का अंदाजा होना चाहिए समय की कदर जो करता है उसकी कदर समय खुद करता है तो मैं हूँ आपकी एस्टर रजा डॉक्टर उमा श्री आज बहुत खास वीडियो लेकर आई थी मेरा कंकलूजन यही निकलता है कि जो आपके चावी और ताले का सैट है उसको आप पेयर में रखें जिसका ताला नहीं है उस चावी को न रखें और जिस जो ताला की ताला चावी एक दूसरे के लिए बने रहते हैं और यह भी लव बट की तरह काम करते हैं तो जिस ताले की चावी नहों या जिस चावी का ताला नहों उनको डिस्पोज आफ कर दीजिए और लोह लत्तर में बेश दीजिए किसी भी तरह से आपके घर में नहीं होने चाहिए ऐसे ताले चावी भी नई होनी चाहिए अगर आप पुराने ताले की नई चावी बनवाते हैं चावी मेकर से चावी बनाने वाले से तो भी आपके जिन्दगी में कश्ट आ जाते हैं उनसे बचने के लिए आप ये कारे ना करें और ताला चावी का सैट नया ही लेकर आएं अगर कोशिश करें पीतल का तला अपलाते हैं तो बहुत फाइदा मिलता है और आपको सिल्वर तला भी बहुत फाइदा देता है तो आज का वीडियो इतना ही था, I hope आपको पसंद आया होगा मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, शेयर करें और comment section में आके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसे लगी Thank you so much